हेलो एवरीवन, दोस्तों आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है द elizabethan age. इसकी टाइमलाइन थी 1558 से 1603 के बीच में और दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एज है history of English literature की। दोस्तों इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं introduction of the Elizabethan age के बारे में, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स, फीचर्स इस एज के और इसके इंपॉर्टेंट राइटर्स और उनके वर्क्स मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किए हैं। फर्स्ट पार्ट है पोएट्री राइटर्स, दूसरा है प्रोज राइटर्स और तीसरा है ड्रामा राइटर्स। तो दोस्तों अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन पार्ट से। दोस्तों इसे elizabethan age इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये क्वीन एलिजाबेथ वन के टाइम पर स्टार्ट हुई थी। मतलब वो ब्रिटेन की महारानी, ये महारानी जो बनी थी वो बनी थी 1558 में और उनकी डेथ जो हो गई थी वो हो गई थी 1603 में। तो इस एज को इसलिए elizabethan age कहते हैं। elizabethan age को दोस्तों रेनेसा एरा भी कहा जाता है क्योंकि इस एज में लर्निंग और लिटरेचर को काफ़ी बढ़ाया गया था, यानी डेवलपमेंट हुआ था। रेनेसा का मतलब दोस्तों होता है रीबर्थ, यानी रीबर्थ ऑफ लर्निंग और रीबर्थ ऑफ कल्चर। दोस्तों रेनेसा एक तरह का एक ये एक मूवमेंट था जो स्टार्ट हुआ था इटली से सिक्सटीन सेंचुरी के अराउंड और फिर ये ब्रिटेन में काफ़ी आगे बढ़ा था। दोस्तों एज ऑफ एलिजाबेथ को greatest age of history of English literature भी कहा जाता है क्योंकि इसी एज में drama, theatre, sonnets, Spenserian stanza, dramatic blank verse flourish हुए थे, यानी डेवलप हुए थे। और यही नहीं दोस्तों, इस, इसी एज में प्रोज, हिस्टोरिकल क्रॉनिकल्स, पैम्फलेट्स भी इसी एज में फ्लरिश हुए थे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं नेक्स्ट पार्ट की, जो है characteristics of feature of Elizabethan age. दोस्तों elizabethan age में स्ट्रॉन्ग नेशनल स्पिरिट की स्थापना हुई थी, यानी डेवलपमेंट हुई थी इंग्लैंड में, क्योंकि, क्योंकि वहाँ पेट्रियोटिज्म, रिलीजियस टॉलरेंस जैसे कैरेक्टरिस्टिक जो किसी भी देश को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं वो सब डेवलप हुए थे और वो हुए थे because of Queen Elizabeth one उनके राज में। सोशल कॉन्टेक्ट में भी हुए थे दोस्तों और इंटेलेक्चुअल कॉन्टेक्स्ट में भी इन सब चीज़ों का डेवलपमेंट हुआ था। elizabethan age में काफ़ी ग्रोथ हुई थी दोस्तों, क्योंकि इंटेलेक्चुअल और और इमेजिनेटिव डोमेन्स इसमें काफ़ी आगे बढ़े थे, यानी, यानी इन दोनों डोमेन्स पे काफ़ी डेवलपमेंट हुआ था, काफ़ी काम हुआ था। 1578 में first theatre of London setup हुआ था दोस्तों, जिसका नाम था द थिएटर, और, और ये किया था चार्ल्स बर्बेज ने। अब ईस्ट इंडिया कंपनी को कौन नहीं जानता दोस्तों, ये 1600 को इसी एज में ईस्ट इंडिया कंपनी को भी फाउंड किया गया था। दोस्तों elizabethan age को एज ऑफ एडवेंचर और अनबाउंडेड एंथुजियाज्म भी कहा जाता है, क्योंकि इस एज में काफ़ी न्यू लैंड्स जहां पर काफ़ी खजाना मिला था जो सब भी एक्सप्लोर किया गया था इंग्लिश एक्सप्लोरर्स के द्वारा, जिसमें आप, जिसमें आपके लिए इंपॉर्टेंट है सर फ्रांसिस ड्रेक का नाम, जिन्होंने 1577 से 80 के बीच में तक अपनी फर्स्ट वॉयेज का सफर किया, वो भी पूरे वर्ल्ड का, पूरी दुनिया का। दोस्तों इस एज में मिरेकल और मिस्ट्री प्लेस भी काफ़ी फ्लरिश हुए थे, यानी काफ़ी डेवलप्ड हुए थे।
जिसमें से सबसे पहला मिरेकल प्ले है जिसका रिकॉर्ड इंग्लैंड में है, उसका नाम था लूडस डी सैंक्टा कैथरीना। इसको डंस्टेबल ने परफॉर्म किया था 1110 में। दोस्तों इस एज का फर्स्ट कॉमेडी ड्रामा का नाम था रैल्फ रॉयस्टर डॉयस्टर, जिसको Nicholas Udall master of Eton ने लिखा था। दोस्तों फर्स्ट ट्रेजेडी ये भी ड्रामा का ही पार्ट था जिसका नाम था गॉर्बुडक, जिसको Thomas Sackville and Thomas Norton ने लिखा था और इसको एक्ट किया गया था 1562 में। नेक्स्ट पार्ट है दोस्तों हमारा इंपॉर्टेंट राइटर्स एंड वर्क्स। दोस्तों elizabethan era के वर्क्स और राइटर्स को मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं पोएट्री राइटर्स के बारे में। सबसे फर्स्ट है हमारे Edmund Spenser. उनका सबसे बेस्ट वर्क था दोस्तों फेरी क्वीन, जो एक एलिगोरी स्टाइल में, में पोएट्री है। इसमें दोस्तों फेरी क्वीन क्वीन एलिजाबेथ ही हैं। फेरी क्वीन में स्पेंसर ने नाइन लाइन के स्टेंजा यूज किया है, जिसको हम स्पेंसेरियन स्टेंजा भी कहते हैं। स्पेंसर ने दोस्तों एमोरेटी जो कि एक सोनेट है ऑन लव और एपिथेमिलियन जो कि एक ओड है, ये भी लिखी हैं। स्पेंसर ने दोस्तों hymns in honour of love and beauty भी लिखी, लिखी है, जिसमें उन्होंने अपनी फिलॉसफी के बारे में बताया है। स्पेंसर ने शेफार्डस कैलेंडर भी, भी लिखी है दोस्तों, जो कि एक एलेगोरी पोएट्री है। नेक्स्ट हमारे जो इंपॉर्टेंट ऑथर हैं दोस्तों, पोएट, पोएट हैं, वो हैं सर Philip Sidney. ये एक स्कॉलर, नाइट और कोर्टियर रहे हैं दोस्तों। 1580 में Philip Sidney ने आर्केडिया लिखी थी, जो कि एक पेस्टोरल और हीरोइक एलिमेंट्स का मिक्सचर है। ये रोमांटिक पोएम है दोस्तों। Philip Sidney ने his apology for पोएटर भी लिखी है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पोएट है दोस्तों हमारे John Lyly. John Lyly ने दोस्तों एक बहुत ही फेमस आर्टिस्टिक स्टाइल जिसका नाम है यूफिज्म डेवलप किया था दोस्तों। ये बहुत इंपॉर्टेंट है यूफिज्म। यूफिज्म लिली ने अपनी फेमस रोमांस यूफियस में इंट्रोड्यूस किया था। नेक्स्ट पोएट है दोस्तों हमारे बेन जॉनसन। ये ग्रेटेस्ट ह्यूमनिस्ट माने जाते हैं दोस्तों elizabethan age के। बेन जॉनसन की फेमस पोएट्री है एपिग्राम्स, द फॉरेस्ट और द अंडरवुड्स। दोस्तों नेक्स्ट सेट ऑफ राइटर्स और उनके वर्क्स डिवाइडेड हैं प्रोज कैटेगरी में। इसमें दोस्तों एलिजाबेथ पीरियड में ज़्यादातर प्रोज पोएटिक फॉर्म में है, यानी यूफिज्म स्टाइल में लिखी गई हैं। रॉबर्ट ग्रीन ने ममीलिया एंड मैनाफॉर्म लिखी है। थॉमस लॉज ने Rosseldin Euphues golden, golden legacy लिखी थी। थॉमस नैशे इन्होंने pamphlets like the anatomy of absurdities and terrors of the night लिखी थी। रिचर्ड hooker की pamphlets on the Marlene Marprelate controversy सबसे फेमस प्रोज राइटिंग है और hooker का ही of the laws of ecclesiastical polity ये भी एक मास्टरपीस वर्क है इंग्लिश प्रोज कैटेगरी का दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों हमारे फ्रांसिस बेकन। ये दोस्तों ये दोस्तों ज़्यादातर रिलीजियस लिटरेचर, सेक्युलर और फिलोसॉफिकल लिटरेचर के बारे में लिखते थे। फ्रांसिस बेकन के सबसे सबसे पॉपुलर एसे जो उन्होंने अलग-अलग टॉपिक्स पर लिखे हैं वो भी टर्स एंड एपिग्रामेटिकल स्टाइल में हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों हमारा next set of writers and works हैं दोस्तों ड्रामा कैटेगरी के। और, और दोस्तों ड्रामा कैटेगरी में elizabethan age में specially pure tragedy, tragic comedy, historical drama, romantic comedy, comedy of errors, farce, farce, pastoral form में लिखे जाते थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको लर्न कर लीजिएगा। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारे पोएट हैं दोस्तों इस एज के वो हैं William Shakespeare. अब इन्हें कौन नहीं जानता दोस्तों। Elizabethan age के सबसे पॉपुलर और मोस्ट इंपॉर्टेंट राइटर है हमारे William Shakespeare. Shakespeare ने दोस्तों 37 प्लेज और 154 सोनेट्स लिखे हैं। शेक्सपियर के बारे में बेन जॉनसन ने दो इंपॉर्टेंट लाइंस कही हैं, वो हैं poets are born not made और पोएट्स और Shakespeare was not of an age but for all times. Shakespeare दोस्तों अपने प्लेज में प्रोज और ब्लैंक वर्ड्स का यूज किया करते थे। शेक्सपियर के सबसे हिस्टोरिकल प्लेज हैं दोस्तों जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो है Richard two and King John. दोस्तों शेक्सपियर की रोमांटिक कॉमेडीज में जो इंपॉर्टेंट हैं वो हैं As You Like It, The Merchant of Venice, Twelfth Night, और ये काफी मशहूर प्लेज हैं। दोस्तों शेक्सपियर का मिडनाइट समर ड्रीम एक फेरी प्ले है और रोमियो और जूलियट एक ट्रेजिक कॉमेडी प्ले है। हैमलेट प्ले शेक्सपियर का दोस्तों सबसे पॉपुलर ट्रेजेडीज प्ले में से है और द टेम्पेस्ट शेक्सपियर का सबसे लास्ट प्ले था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पोएट है हमारे दोस्तों Christopher Marlowe. मार्लोई ने दोस्तों टैम्बोलेन द ग्रेट और डॉक्टर फॉस्टस लिखी है। डॉक्टर फॉस्टस एक ऑलिगरी स्टाइल प्ले है दोस्तों। मार्लोई ने द जू ऑफ मेल्टा और उनका famous historical play Edward two भी लिखा था। मार्लोई भी, मार्लोई भी दोस्तों ब्लैंक वर्ड्स का यूज करते थे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching.